अस्सलाम वालेकुम, welcome to M S vlogs. I hope आप सब ठीक होंगे। आज हम बना रहे हैं Crispy Fried Chicken। उसके लिए हमने लिया है वन टेबल स्पून, वन टेबल स्पून,
अदरक का पेस्ट, लहसुन का पेस्ट, नमक, रेड चिली फ्लेक्स, black pepper powder, रेड चिली पाउडर
आधा स्पून, आधा स्पून, आधा spoon, आधा स्पून और आधा स्पून
वाइट पेपर पाउडर।
चलें जी, ये सारे मसाले हैं जो हमारी crispychicken में जाएंगे। एक बाउल में हमने लिखना है, वार्म वाटर नहीं लेना, ना कूल लेना है, नॉर्मल टेम्परेचर का पानी लेना है। और उसमें हमने डाला है
टू टीस्पून नमक,
टू टीस्पून नमक जाएगा और तकरीबन हम्म, ये मसाले मसाले नहीं है, ये जाएंगे चिकन्स को डिप करने के लिए।
थ्री टेबल स्पून सिरका जाएगा।
और इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे ताकि नमक और
सिरका आपस में घुल मिल जाए,
घुल मिल जाए, इनकी दोस्ती हो जाए। और यहाँ पे हमारे पास था डेढ़ किलो chicken, उसके हमने डीपली कट्स लगा लिए थे। और कट्स हमने इसलिए लगाया था ताकि इसमें मैरिनेशन अच्छी हो जाए और मसाला अच्छी तरह लग जाए। अब हम इसमें डालेंगे chicken.
और ये आप लोगों ने पानी और सिरके वाला स्टेप मिस, मिस नहीं करना। इससे क्या होता है, chicken आप लोगों का जूसी बनता है,
जूसी भी बनेगा और थोड़ा सॉफ्ट भी बन जाएगा, ये मस्ट है। और ये स्टेप है फॉर मैरिनेशन के लिए।
फिर हमने लिया है three tablespoon hot sauce, three tablespoon soya sauce और फिर टू टेबल स्पून सिरका। हमने पहले भी सिरका ऐड कर लिया था, इसलिए आप अपने टेस्ट के मुताबिक ऐड कर लें। और बाद में इसमें डालेंगे सारे ये मसाले।
ये मसाले डाल के आपने अच्छी तरह इसको मिक्स करना है, अच्छी तरह अच्छी तरह अच्छी तरह।
अगर आप लोग ज़्यादा स्पाइसी लाइक करते हैं तो आप रेड चिली पाउडर थोड़ा और ऐड कर सकते हैं।
आपने जितना आपको मसाले पसंद है आप उतना डाल लें। और chicken fry करके देख लीजिएगा, अगर कम ज़्यादा हो तो आप उसमें भी कर सकते हैं। तो एक लाजमी टेस्ट किया करें कि आपके टेस्ट के मुताबिक है कि नहीं। सारा chicken नहीं फ्राई करना, पहले वन पीस फ्राई करके उसको चेक कर लिया करें।
और ये हम लोगों के chicken को बीस मिनट हो गए थे पड़े हुए। इसका कलर भी थोड़ा सा वाइट वाइट सा हो गया था और <laughs> और ये पानी का कलर भी चेंज हो गया, देखें।
फेयर हो गया हमारा chicken. आफ्टर ट्वेंटी मिनट्स हम इसमें रखेंगे और उसके बाद हम सारे मसाले इसको अच्छी तरह मैरिनेट करेंगे। और अब हम हाथ यूज़ करेंगे क्योंकि हाथों से मैरिनेशन अच्छी हो जाती है।
अच्छी होती है।
तो अच्छी तरह आपने हर पीस को लगाना है मसाला।
आप चाहें तो इसको ओवरनाइट मैरिनेट कर कर करके रख सकते हैं या जितनी देर चाहे रख सकते हैं,
जितना अच्छा टाइम देंगे उतना अच्छा होगा। इसको अब हम रखेंगे फ्रिज में।
एक घंटे के लिए। और फिर हम लेंगे एक अंडा, उसमें डालेंगे red chilli powder, black pepper powder, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा मस्टर्ड पाउडर।
नमक,
अगर मस्टर्ड पाउडर आप लोगों के पास नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। और फिर मैं डालूँगी हा, हाफ़ कप दूध।
इसको अच्छी तरह बीट कर लीजिए।
अंडा और दूध दोनों मैंने ठंडे यूज़ किए हैं।
तकरीबन फ्रिज में जो टेम्परेचर होता है वही है, बहुत ज़्यादा नहीं कूल नहीं है।
और ये मैंने लिया था आधा कप मैदा और इसमें मैंने थोड़ा सा और दूध ऐड कर लिया था क्योंकि मुझे बिल्कुल ऐसे ही वाली कंसिस्टेंसी चाहिए, ना ज़्यादा पतली और ना ज़्यादा थिक।
थिक चाहिए, ना थिक हो ना थिन हो। और इसको भी अच्छी तरह हम करेंगे ताकि इसमें ना रहे।
अच्छी तरह बीट कर लें ताकि इसमें कोई लम्स ना रहे।
ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी आप चेक कर लीजिए।
इतना हो कि आप लोगों की कोटिंग हो जाए इसमें।
अगर आपको मसाले कम लगे या तो, तो आप उस वाले कोटिंग में डाल सकते हैं, ठीक है। ये हमारा chicken को डेढ़ घंटा हो चुका था। अब हम फ्रिज से chicken निकाल लिया है और इसको हम करेंगे कि इसमें कोट करेंगे,
मैदे में। ये मैंने लिया है थ्री कप्स मैदा। मैदा मैंने ज़्यादा यूज़ किया है क्योंकि इसके, इसके लिए, इसकी कोटिंग के लिए हमें ज़्यादा मैदा चाहिए। और इसमें मैंने कुछ भी नहीं डाला, नमक, काली मिर्च, कॉर्नफ्लोर कुछ भी नहीं जाएगा इसमें, सिर्फ सिंपल ये मैदा है।
इसको हम डबल कोट करेंगे इसका, इसलिए ज़्यादा लगा है।
और एक पीस हम उठाएंगे, उसको
करेंगे अच्छी तरह इसको प्रेस कर करके अच्छी तरह लगाना है आपने।
ज़्यादा ज़ोर से प्रेस भी नहीं करना। और फिर हम लिक्विड बैटर में इसको डिप करेंगे।
अगेन हम दोबारा फिर इसमें करेंगे।
इसको आपने इस तरह दबाते हुए, हल्का सा घुमाते हुए अच्छी सी कोटिंग करनी है। और ज़्यादा ज़्यादा आप लोगों ने इस पर ज़ोर नहीं देना, ज़्यादा दबा के कोटिंग नहीं करनी, वरना वो फिर chicken के पीस अलहदा अलहदा हो जाएंगे।
ये देखिए इस तरह
और बाकी जो एक्स्ट्रा मैदा होगा वो ऐसे ऐसे करके झाड़ लें, वरना वो ऑयल में फिर फ्राई होने के बाद नीचे बैठ जाता है।
ऑयल हमारा तकरीबन हल्का हल्का गर्म होना चाहिए, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए और बहुत ठंडा भी नहीं होना चाहिए। और वन बाय वन हर पीस को इस तरह करते जाएं और फ्राई के लिए
डालते रहें।
डालते जाएं। ये थोड़ा टाइम टेकिंग है, अगर आप अफ्तारी के लिए बना रहे हैं तो टाइम से पहले लग जाइएगा, तकरीबन लग जाता है इसको दो घंटे, एक घंटा मैरिनेशन के।
इसमें बस इसकी कोटिंग मेन काम है, बाकी मैरिनेट करने के लिए तो आप बेशक रात को भी रख सकते हैं।
एक दिन आप इसको रात को मैरिनेट करने के लिए रखते हैं और तकरीब फ्राई कर लीजिए तो ज़्यादा इजी रहता है।
अगले दिन आप फ्राई कर लें या ऐसे करें सहरी में उठ के मैरिनेट कर लें, बाद में अफ्तारी में इसकी कोटिंग करके फ्राई कर लें।
बहुत ही अच्छी टिप दी है मामी आपने। बहुत ही मज़ेदार, बहुत ही यमी, बहुत डिलीशियस था। और ये देखें हमारा एक पीस रेडी हो चुका है। इसको हम टेस्ट करेंगे कि इसमें अंदर से भी मैं दिखाती हूँ, कच्चा तो नहीं है। ये देखें बिल्कुल अच्छी तरह पक चुका है।
तकरीबन सात से आठ मिनट लगे थे इसको पकने में।
तो आपने इसकी फ्लेम का बड़ा ध्यान रखना, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं करना और बहुत ज़्यादा लो भी नहीं होना चाहिए।
मीडियम फ्लेम होनी चाहिए आपकी।
यहाँ पे आपने चेक किया था, अगर आपकी कमी पेशी होगी तो आप कोटिंग में उसको पूरा कर लीजिएगा। नमक कम हो या मिर्चें कम हो तो अपने टेस्ट के मुताबिक डाल लीजिए।
अगर आप ये बनाने के लिए थाई पीस और लेग पीस यूज़ करते हैं तो उसके अंदर डीप कट लगाइएगा, क्योंकि वो आ, आ, पकने में ना थोड़ा टाइम लेते हैं और तकरीबन दस से बारह मिनट में वो आपके फ्राई हो जाएंगे।
और हमारा एक आम सा chicken था, जैसे कढ़ाई वाला chicken नहीं होता, पूरा chicken होता, कोई ख़ास पीस नहीं लिया था हमने, तो पूरी मुर्गी ली थी।
बस वो जो कलेजी होती है ना वो नहीं ली थी। अच्छा, काफ़ी लोग इसकी कोटिंग करते हैं, जैसे मैंने लिक्विड बैटर बनाया ना, काफ़ी लोग करते हैं ठंडे पानी से। पहले मैं भी ठंडे पानी से करती होती थी, लेकिन ना वो फिर बाद में जल्दी उतर जाती है, मतलब उसकी कोटिंग टिकती नहीं है।
पर माने वो वेस्ट भी बहुत होता है आपका, उसमें आप काफ़ी सारी कोटिंग तो उसी में वेस्ट हो जाती है आपकी। और ये कोटिंग वेस्ट नहीं होगी, अगर आपकी बच भी जाए तो आप इसको एयर टाइट में रख लीजिएगा, दोबारा फिर आपके काम आ सकती है, है ना जी। इस वक्त सुबह के
छः बज रहे हैं।
छः बजे और हम वॉइस ओवर कर रहे हैं। तो सहरी कर ली थी, हम नमाज़ पढ़ ली थी, कुरान पाक पढ़ लिया था और आज हम वॉइस ओवर कर रहे थे इसका। शायद ये चिड़ियों की विस्परिंग भी आ रही होगी।
अच्छा, आप लोगों ने इसको फ्राई करने के बाद कोई न्यूज़पेपर पे या टिश्यू पेपर पे नहीं निकालना, क्योंकि वो फिर सारा मॉइस्चर इस पर अब्जॉर्ब कर लेगा और आपका chicken नरम नरम सा सौगी सौगी सा हो जाएगा।
ये लीजिए chicken. आई होप आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड अल्लाह।
सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।